बिस्मिल्य रफान रहीम, अस्सलाम अलेकूम, वेलकम बैक तो दे मैट्स क्लास, ये टीचर्स आज हम कॉंपिटेंसी नंबर 2 स्टार्ट करने लगे हैं और इस कॉंपिटेंसी में हैं नंबर्स का जिकर, नंबर्स और बचों ने जो सिंगल डिजिट नंबर्स थे यान जो प पेंतर होंगी, हमारे पास जो एक्स्पेक्टिव लर्निंग आउटकम है, तरिकलम में, वो ये एक्स्पेक्ट कर रहा है हमसे कि चिल्रन विल डिवेलप बैसिक अंडर्स्टैनिंग्स अफ वांटिटी, तांटिंग अप्टु 50, और सिंपल नंबर्स अपरेशन उप्रेश सब्सक्राइब करेंगे, इसलिए इसको हमने दो तीन काटेगरी में डिवाइट किया है, और उनको हमने काटेगरी वन में यानि प्राइमरी नंबर्स में आपके सामने स्क्रीन पे मौजूद है, इसके पर जो आज का जो इंट्रोड़क्शन है टॉपिक का वो भी यह है, स जो पल मने सेखेंडरी नंबर्साइब आपको पता है, मत्माटिक में हमारे पास डिजिट सैं हैं पर जीरो तु नाइन के बाद आने वाले जितने भी नंबर्स हैं, विकास नंबर्स को keep going on in infinity तो हम इनी digits को different combinations में इस्तमाल करते हैं और फिर मजीद numbers की रिएच करते हैं इसलिए 0 से 9 तक की जितनी भी identification थी वो हमने first term में रखी ताके बच्चों को पहले समझ आ जाजए कि किस digit को कितनी quantity के साथ हमने balance करना है अब हम चल रहे हैं चूँके double digit की तरफ तो it's a secondary number और double digit में हम 10 की बात करेंगे और आपको पता है कि 10 में हमने बच्चों को यह concept देना है कि when there is one and then there is a zero and zero means nothing तो उसको comprehend कैसे करना है अपने mind में इस चीज़ की आज हम उनके साथ understanding built up करें हैं आज का टास्क किये है count how many fingers in your hands can you see, read loudly and color the pictures or the topic is introduction of secondary numbers and secondary numbers start from 10 up till all the way till 99 जोंकि हमने बच्चों को writing में 50 तक ही लेके जाना है और बाकी की counting अगर आप चाहें तो इनको orally भी करा सकते हैं या classroom में अगर आपका कोई poster लगावा है तो लेकिन वो सब होगी oral counting जो उनको simply आने चाहिए लिखनी भी counting not the spellings वो आने चाहिए from 0 to 50 as per the expected learning outcome अभी किताब के सफ़े पी देखिए बच्चों आपको क्या नजर आ रहा है what can you see on the screens hands hands जी हाँ उन्तों में क्या क्याते है heart जी तो हमारे कितने हाथ है one and two एक दो हाथ है मरे दो हाथ है लेकिन हमारे हाथों के अंदर है उंगलियां भी और अंगूठे भी तो जब हम इन सब को अकठा count करें तो कितने बनते हैं counting तो हमें आती है न चले हमें साथ जल्दी से हम counting कर लेंगे और उसके बाद खिर हम अपने किताब के टाक्क पर जाएंगे so one two three four five five in one hand six seven eight nine ten so five and five ten बन गे ना five and five और यह हाथ क्या चीज है यह हमारे कितने काम की चीज है ना हमें कहीं पे खारिश हो हमें कोई problem हो रही हो हमने कुछ खाना हो हमने कुछ चीज पकड़ नहीं हो हमारे कितने काम आते है तो चलिए teachers अभी वीडियो को नहीं पे पॉस करके बच्चों से एक ग्रुप में पूरी क्लास है fingers count करवा लिए लिए multiple times और फिर practice करवाईए इनको कि अपने हाथों को कैसे इस्तेमाल करना है while they are counting their fingers so please pause the video okay after counting the fingers now we all are sure कि हम अपके हाथों में 10 fingers है so teachers कभी कभी ऐसा होता है कि genetically कुछ पच्चों के हाथ में या पाउ में एक extra उंगली भी या उठा भी होता है तो अगर ऐसी कोई situation आपकी class में है तो इसको जो है आपने appreciate करना है उस बच्चे को encourage करना है motivate करना है कि oh my god you are so lucky you have an extra one कभी भी ऐसी छोटी छोटी चीज़े ऐसे से differences को highlight करके बच्चों को bully होने से बचाएं आप classroom में इस चीज़ को appreciate करे when the children can count 10 that particular child can count maybe 11 और vice versa अगर किसी खुदाना खास्ता वज़ा से किसी बच्चे की उंगलियों में कोई defect है या कुछ issue हुआ है तो आप उसको भी बच्चों को positively उसके साथ discuss करें इस चीज़ को और बाकी बच्चों सो उसको bullying के लिए से बचाएं और उस बच्चे का self confidence built up करें तो चलिए बच्चों counting तो हमने fingers की मदद से की और अगर teachers ने classroom में कुछ चीज़ रख के आप से कहा कि उनको भी count कर लें जैसे कि blocks या color pencils erasers तो that would be excellent so teachers अभी आपने जो group activity बच्चों से करवानी है you have to make a very simple poster for numbers अगर आप इसको मजीद colorful भी करना चाती है कोई इसमें cartoon उनसे कोई से चीज़ आड़ करना चाते है तो जरूर कीजिए बच्चों को different tasks दे दीजिए groups में divide कर दें बच्चों को दो दो बच्चों से कहें कि इन के लिए कुछ चीज़ बना ले जैसे के one के लिए को बड़ा सा मेंग उनको कह दें वो draw कर किसमें color कले totally up to you लेकिन ये काम होगा group का और फिर ये group का काम होने के बाद classroom में paste होगा हमेशा से preschool की classroom में बच्चों का material लगाया जाता है ताकि बच्चों से connect भी रहे अपनायत भी feel करें और बोरियत भी ना उनको कि ये पिछले एक साल से तीचर ने लगाया वह तो ये ये ही लगा रहेगा बच्चों कि इस creativity को यूज करें यही इनका resource है और उसके बाद video को pause करके आपने बच्चों से कहना है कि एक तो इन fingers में color कर ले दूसरा आज का जो हमारे number है 10 इसको खूब अची तरीके से पहचान ले पहले लिखा जाता है 1 और फिर आता है 0 So this is your number 10 10 उर्दू में इसको 10 कहते हैं हमारे हातों में 10 सुम लिया है We have 10 fingers Good job So teachers अब हम continue करेंगे कुछ activities को जिनको बच्चों ने अपने साथ ले किया तो घर जाना है या classroom में तर आप चाहें तो इसको अपने next lesson की practice के लिए रख सकते हैं यह classroom का एक project है आप जब इन projects को complete करेंगे तो by the end of the numbers आपको इस project display day रख सकते हैं जिसमें groups में बच्चों से activity करवा ले अब बच्चों के hands के cut out आपने बनाने है अगर आप individual बच्चों के लिए कर सकती है तो good नहीं तो कम से कम आप दो बच्चों के दो friends के एक एक हाथ को आप लेके इस किसम के activity कर सकते हैं इस इस अपने इस तर्म बच्चों के पास 10 से लेके 20 तक जितने भी projects होंगे उनको आप एक दिन display करके parents को भी बुला सकते हैं और show कर सकते हैं कि बच्चों ने double digit numbers को यानि secondary numbers को understand करने लिए कितने सारी different activities की हैं ये activities इनकी learning है हर वकत हर चीज राइटिंग से नहीं analyze हो सकती जितनी रंगीन इनकी जिंदगी इस उमर में आप रखेंगी colorful papers और chart papers के साथ pencils के साथ, poster color के साथ, play-doh के साथ उतना ये जो आज आप से सीख रहे हैं इनको सारी उमर याद रहेगा यही हमारे expected learning outcomes है इनने को achieve करने के लिए हम practice कर रहे हैं activities को मैं सोच के लेके आती हूँ किताब की support भी हम लेते हैं और फिर extra worksheet जो description box पर दी गई है वो भी आपको provide की गई है कि आपको idea हो कि यह activity इसी हद तक और इतनी हीन से करवानी है so continue कीज़े activity को take your time, enjoy and have fun Allah Hafiz